सब्सक्राइब आजी सारे नू मेरा नाम बलजीत सिंग है स्वागत है तो आड़े अपने यूट्यूब चैनल आयल्स जर्नी 46 दे दोस्तो वीडियो था था में वेके रहे था नूपता लागी गया होना कि आज दी वीडियो के टे टॉपिक दे राइटिंग टास्टू बारे मैं सारे जदो ऐसे पड़े तो मैं कंक्लूजन दे पहुंचे है कि मैंनों वीडियो बना लेनी चाहिए तो को दे विचे मैं सारी चीज़ना कवर कर दूँगा क्योंकि हरे एक बचे दा वन बाई वन करके रिप्लाई करना मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है क्योंकि ऐसे को अनुदा यह गलतियां दास दूँगा कि क्यों तो अड़ा बैंड स्कोर जड़ा राइटिंग टास्ट हुदे विचे 5.5 या 5 ते हिया उस तो अगे तुसी क्यों नहीं जा पा रहे तो सारे एक कॉमर मिस्टेक है जदे बारे इस वीडियो तो मैं गल करूंगा सब तो पही कि अपना आइस ता एक्जाम कार बैट के क्रैक कर सकते हो तो बहुत स्टूडेंट ने क्लियर भी कीता है तो उसी चैनल दे जाके रिजल्ट भी देख सकते हो तो इस करके विदाउट वेस्टिंगा टाइम सब्सक्राइब डिस चैनल एंड ए वीडियो नू शुरू तो ले एक स्टूडेंट द्वारा लिखिया गया तो उन्हें मेरा स्टूडेंट नी है मैं पहला है दास दा ते ए ऐसे ओदे किसे टीचर द्वारा चेक किता गया ते उन्हें मैंनू सेंड कीता कि सरे चो बैंड स्कूर दाओ वीडियो नू शुरू तो लेकि अंट तक ज़रूर वेखियो क्योंकि ता अनू गलतियां दा पता लग जूगा कि किन्ने बैंड स्कूर दी राइटिंगे है गी या ते की की ये ची गलतियां उन्हें कीती है जेकर मैं बैंड स्कूर दी गल करा ते मैंनू चार बैंड भी नहीं दऊंगा ऐसे नू पता क्यों उतान वन बैंड करके मैं एक्स्प्रेंड करदा है पहली चीज तो मैं कॉन्फिडेंस दी दाथ दिनना है जिनने ऐसे चेक कीता तो ही टिक वेखो कितरा मारी उन्हें सारे ऐसे रिज़ कि पता नहीं किन्ना गवदी ऐसे लिखे आया है बट तुसी स्टूडेंड नों तोखेच राख देजे ठीका और वेखो किस तरह स्टार्टिंग किस तरह आई है अगले बने थीसिस चेक करो I will discuss this view in upcoming paragraph केने ओपीनियन पुछे ऐसे दिवेच असी तक्के देना लाइना बच्चे पहला इंप्रेशन ना कोई पैराफ्रीजिंग गया ना कोई थीसिस स्टेट्मेंट चाजे ना देती है ते थीसिस स्टेट्मेंट टास्क रेस्पॉंस दे बैंड न दे चीज़ा था नों भी पता है तो कदी भी इस तरह इंट्रोडक्शन स्टार्ट नहीं करनी जैस तरह कर दे बेदे आजी बंद कर दो फिर उस तो अगले बनने आजो तो कमेंट्स विद कॉमा इन फैक्ट आई थिंक टीचर पूरह न लिखे है टेक के वुड भी अगे पता ही नहीं की लिखे है ने टीचर ने इस तरह ही स्टूडेंट नो प्लेखे रखे जाना या जिदे करके उन्हा बचा रहे हैं था बैंक्स को नहीं हो दा जित तो आड़ा ऐसे भी इस तरह लिखे जा रहे है न तो प्लीज आज इस तरह लिखना ऐसे बंद कर दो तो एस चैनल ते जाओ तो आनू गल ते कंक्लूजन मालों चिकी कीता है न ने ठीक है ते मैं जारातर ऐसे नूँ पता मैं ऐसे नूँ क्यों चुड़े हैं क्योंकि जारातर सारे बचे ने ऐसे इस तरह लिखे है आओ उन तो नमें बॉड़ी पेराग्राफ टू जड़ा ओ वो खोना है ते कंक्लूजन वो कैसे तरह लिखे हैा पता लागे है गलतिय की थे है सो एक गलतिय है तुसे कडी नहीं करनी है हुन देखो बॉड़ी पेराग्राफ टू किस्तरा स्टार्ट कीता है further more पहली चीज़ था तो यह विखो body paragraph 2 लिखे उन्हें किड़ा किया weightage विखो किन्हें कि दिती है सिरफ 1, 2, 3, 4 ते 5 लाइना दा body paragraph 2 ते conclusion भी इन्हें के लाइना दा ही है चलो conclusion ते माल लेने हैं आपकी 4-5 लाइना दा होना चाहिए था यह विखो कि body paragraph जड़ा उपर ले बने लिखे है for example मतले भी body paragraph 1 उन्हें खतम कीता है ते body paragraph 2 सिर्फ उन्हें चार लाइना दा लिखे है यह थे टाइसो वर्ड बन दे नहीं है पहली चीज़ दे इदा score ही जड़ा हो मेरे साम देना लाइना चार यह साढ़े चार हो ना चाहिए था ठीक है क्योंकि structure wise ही ऐसे नहीं लिखे है उन्हें body paragraph 2 चलो पढ़ दे है फिर हो गाल कि सही यह विखो किस तरह हमारी है कि पताने कि डग PhD लेवल दे टीचर ने इन्हें चेक कीता हूं दा सम लिखे है वगे कि ऐसे लिखा लगया सा अनू introduction में दस्या सीगा 40 to 45 words जड़े ता डे या 55 words तक इंट्रो नी चाहिए दिया 90 to 95 words दा body paragraph 1 90 to 95 words दा body paragraph 2 ते conclusion 40 to 45 words फिर अपना ऐसे 280 या 290 words दा बांदा है मैं तान दस्या ना मैं तान दस्या ना मैं अपनी वीडियोज विच एक्स्प्रेंड का दा रहे कि इना चारा चीज़ां दे विचों चारे पैरामीटर दे विचों कि ते अपने दो ते कांटा बाज़ गया ना ते अपना बैंड स्कूर नहीं होना क्योंकि एचीज नो तो हीतियां चारी रखे लिचों तो ही सिरफ की रैटिंग लिख लिए वीडियोज व्यख लिए लिखी जाइए लिखना न बैंड आ जाने है नहीं ओने तो ही पाँ मैं एक दिनचे पंच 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 ऐसे लिख लो ते जे ऐसे लिखना नहीं हो दा मैं फिर कह रहा है उन्हें आइल्स जर्णी 46 यूट्यूप चैनल नूँ फालो कर लो तो आनू वीडियो जो एक की लिखना आ जूगा ते बहुत बच्चे ने बहुत वधिया बैंड स्कोर ले है हुन मैं तो आनू एक इंट्रोड़क्शन दा जड़ा सेंपल वह होना है जड़ा की मेरे स्टूडेंट द्वारा लिखया गया ते मैं नोट पैड़ दे वेच लेके तो आड़ एक रखा लगा है की एंट्रोड़क्शन जड़ी तान में हुने पड़ा ही है ते आवाली इंट्रोड़क्शन ओन पड़े हो दोवां चो थाणू केचे जादा ख्लारीटी लगा दिया ते श्लारीटी दे बैंड मिलने है नहीं ते तान में बैंड नहीं मिलने simple straightforward हुना एक statement चेक करे हो, discuss both side and give your opinion वाली statement है some people say that teaching foreign language to a student in their early age is a good option but some people say that after completing scantry education this option will be proved beneficial for them discuss both views and give your opinion यह मालो एक statement है, हुने इनु पराफ्रेज करके मेरे student introduction के में लखी है तो ही आप देखे हो ते तो अनु पता लग जुगा की केडी introduction जादी क्योंकि introduction जड़ा हो तो आड़ा first impression होंदा है जए first impression ही गलत पहागया, अगे ऐसे लिखी दा कोई फैदा निया हुन अगली introduction जड़ी देखो, जड़ी ओ बच्ची ने लिखी है हुन वेको introduction के में लिखी हुने, starting with the passive tense it is often considered that educating children about different languages in their childhood is quite a good approach but some individual have different point of view, they should be taught once they completed their schooling मतलब उसे चीज़ नो paraphrase करके लिखदा प्यावा कि उनना नू language जड़ी है सखोनी बच्चपन वेचे चंगी परोच है but किन्दा कोशलो किन्दे उनना दा different point of view है कि नहीं ए चीज़ उनना नू जदो अपनी 12th class या secondary education को ब्रीट कर लेंदे है मतलब फर्स्ट नोशन वाली था इरते हो गया आया जड़े उनने लिखे या लिखे या जड़े उपर बोथ अबव मेंचेंड व्यूज जड़े देते है proper explanation देना उनने ए नहीं लिखे या कि I will discuss यह तुसी नहीं discuss कर दे पहे यह ऐसे discuss करूगा अगले बनने लेखे दे तुसी पहे ज़े उनने एक का अपनी starting वी according to me लिखे या वह भी चीज़ उबचे नहीं गलती की थी it is often considered like passive 10 तो start कीता हूँ उनने दस्यागे मेंनो sentence formation भी यह उन दी है so तुसी भी अपने ऐसे नहीं इस तरह clarity दरा लिख साक देजे body paragraph 1, body paragraph 2 conclusion के में लिखना है ओ वेखन वास्ते I wills journey 46 YouTube channel होने follow कर लो I guarantee you कि तोड़ा bands को वदी आओगा I hope कि जड़ी मैं वीडियो बनाई है तो आनू यह तो बहुत कोई सिखन मिले आओगा ठीका ज़े फिर भी कोई डाउट है comment box में पोस्त सकतेजे मेरा whatsapp नंबर चैनल स्टार्टिंग ची में दता है देखके में वाट्साप भी कर सकतेजे online classes join करना चौन देए उदले भी तोसे में इन्हों contact कर सकतेजे बट प्लीज वाट्साप करें ओके सो नेक्स्ट वीडियो कहते हैं और चाहिदी जरूर दस्यों मिल दें अगली वीडियोच सास्रीकाल जी